नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ देवेश। वीडियो में करते हैं प्रवेश। दोस्तों, शायद आपको जानकारी लग गई होगी कि बड़ी मशक्कत के बाद आज Pakistan में आयोजित की जा रही है OIC की मीटिंग। पाकिस्तानी सरकार के ना तो आज का पता है ना कल की कोई खबर है, लेकिन OIC की मीटिंग का आयोजन हो रहा है। इस OIC की मीटिंग में Pakistan कश्मीर का राग छेड़ेगा, यह हम सभी को पहले से पता है। यह घटनाक्रम कोई पहली बार नहीं हो रहा है। OIC की मीटिंग Pakistan में हो या कहीं और, Pakistan कश्मीर की बात छेड़ता है, छेड़ता रहेगा। और इसके खिलाफ भारत का स्टैंडर्ड रिस्पॉन्स क्या होता था? भारत जो है OIC के खिलाफ एक जो है वक्तव्य जारी कर देता था कि भाई हमारे आंतरिक मामलों में हस्तक्षेप ना करो। पिछले 70-80 सालों से चली आ रही यह परंपरा है जिसका हम हमेशा से पालन करते आए हैं। लेकिन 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 इस बार हो रहा है कुछ अलग, कुछ नया, कुछ हटके। हटके यह है कि Pakistan में आयोजित की जा रही है OIC की मीटिंग। ठीक उसके पहले कल जो है जम्मू कश्मीर में आगमन हुआ है UAE के व्यापारियों का। 40 व्यापारी आए हैं UAE से और 36 व्यापारी आए हैं अन्य खाड़ी के देशों से। ये व्यापारी कौन है? ये व्यापारी वो हैं जिनकी जेब में है रोकड़ा, पैसा है। Pakistan में बैठे हैं नेता, भारत में आए हैं व्यापारी। आप तय कीजिए कौन बड़ा है, नेता या व्यापारी। जहाँ तक हम समझ सकते हैं जिसकी जेब में पैसा है वो व्यक्ति ज्यादा महत्वपूर्ण है। ये जो व्यापारी, ये जो बिजनेसमैन UAE और खाड़ी के देशों से जम्मू कश्मीर में आए हैं, ये क्यों आए हैं? सवाल यह है। ये लोग इसलिए आए हैं क्योंकि भारत इन्हें दिखा रहा है निवेश के अवसर। जम्मू कश्मीर की यूनियन टेरिटरी में रियल एस्टेट, हॉस्पिटैलिटी, टूरिज्म जैसे क्षेत्रों में निवेश की असीम संभावनाएँ हैं और निवेश भी ऐसा जिसमें पैसा डूबे नहीं, पैसे से पैसा कमाया जा सके। तो निवेश के अवसर भर भर के हैं जम्मू कश्मीर में। वही निवेश के अवसर भारत दिखा रहा है अब UAE के और खाड़ी के देशों के व्यापारियों को। बड़े-बड़े बिजनेसमैन जो आए हैं उनको ये अवसर दिखाए जाएँगे और वो लोग अवसर भांपने में तो पारंगत है, उसकी तो चर्चा करने की जरूरत ही नहीं है। मुद्दे की बात यह है, जब OIC की मीटिंग में Pakistan यह प्रोपेगेंडा चला रहा होगा कि कश्मीर का भविष्य काला हो चुका है, कश्मीर का कुछ नहीं हो सकता, वहां जेनोसाइड हो रहा है, नरसंहार हो रहा है, ठीक उसी समय, ठीक उसी समय भारत के साथ मिलकर खाड़ी के देश और UAE निवेश के, व्यापार के उज्जवल भविष्य के अवसर तलाश रहे हैं। इस बार भारत जो है पुरानी परंपरा से हटकर कुछ नया कर रहा है। अब भारत OIC की मीटिंग के खिलाफ वक्तव्य जारी नहीं करेगा। अब UAE के व्यापारी ही अपने देश के नेताओं को बताएँगे कि पाकिस्तानी प्रोपेगेंडा और जमीनी हकीकत में कितना अंतर है।
सब कुछ स्पष्ट हो जाएगा, दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। जहाँ तक कि Pakistan के द्वारा प्रायोजित आतंकवादियों का सवाल है तो वो आतंकी भारतीय सेना, भारतीय सैन्य बलों, पुलिस फोर्स, भारतीय अधिकारियों के खिलाफ, कश्मीरी पंडितों के खिलाफ गोलियाँ चला लेते थे। अगर उनमें हिम्मत है तो ये जो UAE के व्यापारी आए हैं, खाड़ी के जो व्यापारी बिजनेसमैन आए हैं, उनके खिलाफ विरोध प्रदर्शन करके दिखाएँ, तब हम जानें कि वो कितने हिम्मत वाले हैं। हम तो कह रहे हैं गोली चलाना छोड़ दो, आप खाड़ी के निवेश का विरोध प्रदर्शन करके तो दिखाओ, लाल चौक पर झंडा तो लहराओ उनके खिलाफ, जरा हम भी तो देखें आप खाड़ी के पैसे का कितना विरोध करते हो। मुद्दे की बात दोस्तों क्या है, इस बार भारत Pakistan की लकीर को छोटी नहीं कर रहा है, Pakistan की लकीर को मिटा नहीं रहा है। हमने Pakistan की लकीर से लंबी लकीर खींच दी है, ऊँची लकीर खींच दी है जो सबको साफ-साफ दिखाई देगी। ये है दोस्तों मोदी सरकार की अप्रोच का अंतर, जो कि आपको साफ-साफ दिख जाएगा पहले और आज की तुलना करने पर। यह बात और है कि हमारे देश की मीडिया को फुर्सत मिल जाएगी OIC के स्टेटमेंट को कवर करने की। OIC में किसने क्या कहा, Pakistan ने क्या उल जलूल बकवास की, वो सब कवर हो जाएगी। लेकिन UAE और खाड़ी के व्यापारियों ने जम्मू कश्मीर में कौन-कौन से निवेश के अवसर तलाशे, कहां-कहां कितना-कितना निवेश किया, वो कवर करने की फुर्सत किसी को नहीं मिलेगी। लेकिन दोस्तों आपके लिए ऐसे टॉपिक हम हमेशा से कवर करते आए हैं और करते रहेंगे। इसलिए यदि हमारा एनालिसिस आपको पसंद आता है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। वीडियो देखने के लिए आपको धन्यवाद। जय श्री राम।